ये गाइज मेरा नहीं पंगर शाओ और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल टेक्नो शाओ में टाइटल और थम्रील को देखकर आप समझी दोगा आज मैं लीकर आया हूँ बेस्ट साउंड बास अंडर 10,000 रुपीस तो गाइज अगर आप किसी भी तरगे का electronic product जैसे की Bluetooth earphone, neckband, earbud या फिर wide earphones purchase करना चाहते हैं तो मैंने नीचे एक मेरा link दिया हुआ है जहां से जाकर आप बहुत reasonable price में purchase कर सकते हैं यहां आपको हर तरगे का electronic products मिल जाता है चाहे वो speaker हो या फिर earphone हो या फिर power band तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे channel पे ने हो तो इससे subscribe करो और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए bell icon को दबाकर और पे क्लिक जरूर करो So guys हमारे list में सबसे पहला soundbar है boat avante bar 1160 boat के तरफ से avante bar 1160 2.0 channel को भी support करता है इसके अंदर 2.25 के 4 drivers है जो आपको 60W sound output प्रोवाइड करता है बात करें इसके look and design की तो इसका sleek and premium design आपके living room को और भी जादा बेटर बना देता है इसे आप दो तरीके से control कर सकते हैं सबसे पहला तरीका है remote से और दूसरा तरीका है इसके device में ही inbuilt mounted buttons दिये गए हैं जिससे आप music play, pause and volume भी control कर सकते हैं बात करें connectivity की तो इसमें आपको Bluetooth, aux in, USB और भी बहुत सारे connectivity के options आपको मिल जाते हैं इसका online price है 9,909 हमारे लिश्ट पर दूसरा soundbar है Blaupunk के तरफ से SBW 100 SBW 100 soundbar आपको 120W sound output देता है soundbar के साथ कुछ white subwoofers आते हैं जो आपको heavy bass music provide करता है इसका slick design की वज़े से आप इससे बहुत ज़ादा compact space में भी रख सकते हैं इसमें equalizer mode है जिससे आप अपने music and environment के हिसाब से audio quality change कर सकते हैं इसका साथ साथ आपको music, movie, news and 3D mode भी मिल जाता है Subwoofer का side firing design आपको better quality bass and thumb provide करता है बात करे connectivity की तो आप इसे Bluetooth, auxin, HDMI and USB से भी connect कर सकते हैं soundbar में mounted buttons के साथ साथ आपको remote भी मिल जाता है जिससे आप बहुत आसानी से इसे control भी कर सकते हैं बात करें इसके online price के तो उसका price है 12,999 लेकिन आपको Amazon में offer में ये 7,708 में भी मिल जाता है हमारे list में third soundbar है Realme 100W Realme का soundbar 60W full range speaker है जो आपके movie experience को और भी जादा better बनाता है बात करें connectivity की तो इसमें आपको Bluetooth connectivity, auxin, USB jack and HDMI port मिल जाता है हमारे list में fourth soundbar है Samsung T400 T400 soundbar 2.0 channel surrounding system को support करता है and ये Dolby technology के साथ आता है इसका सबसे खास बाद आप रुदूत connectivity के थूरू wireless music stream कर सकते हैं साथी साथ movies भी watch कर सकते हैं वहीं external connectivity की बात करें तो आपके बाद USB port का option है इसमें दूसरे soundbars की तरह ही से भी आप remote या फिर device में mounted buttons से भी control कर सकते हैं इसका online price 10,990 है हमारे list में fifth soundbar है PIONAR SBX 101 यहां आप अपने soundbar और इसके subwoofer को अलग जगा पर रखके use कर सकते हैं क्योंकि इन दोनों को आप wirelessly भी connect कर सकते हैं इसका साथ साथ आपको इसमें aux in 3.5 mm line-in and optical input port री मिल जाता है यह soundbar भी Dolby Audio technology को support करता है और आपके theater-like sound को और भी जादा enhance करता है दूसरे soundbars के दर आप इसे भी remote and mounted buttons से connect कर सकते हैं इसका online price है 9,900 So I hope guys आप लोगों यह समझ आगिया होगा कि 10,000 के अंदर कौन soundbars है जिससे आप purchase कर सकते हैं और मैंने सारे soundbars के specification के बार में बताया है जिससे आपको आसानी होगा अपने हिसाब से कोई भी soundbar को purchase करने के लिए अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे like करें अपने दोस्तों का share कर और मुझे comment करके बता है आपको यह वीडियो कैसा लगा मिलते हैं आपसे अगले वीडियो